Hi friends, welcome on my YouTube study channel Exam Dose. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को टच करना न भूलें, जिससे कि आपको आगे की अपडेट मिलती रहे और नोटिफिकेशन भी आपके पास पहुंच जाए। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, तेलंगाना उच्च न्यायालय के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि पहले तेलंगाना और आंध्र प्रदेश इनके लिए कंबाइंड हाई कोर्ट था, जिसका नाम हैदराबाद उच्च न्यायालय था और अभी-अभी 25वां उच्च न्यायालय बना है। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी राधाकृष्णन। और फ्रेंड्स, आंध्र प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश भी अभी-अभी बने हैं, जिनका नाम क्या है? प्रवीण छागरी। ये कहाँ के बने हैं? आंध्र प्रदेश के। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। किस देश ने चंद्रमा की दूरवर्ती सतह का अध्ययन करने के लिए चेंग ई फोर मिशन लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स, ये मिशन जो लॉन्च किया है वो किया है चीन ने, और जिस कंपनी ने इसे भेजा है उसका नाम क्या है? लिंक श्योर। लिंक श्योर कंपनी ने इसको भेजा है। तो फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में शेख हसीना किस देश की लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गई हैं? तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? बांग्लादेश। बांग्लादेश के बारे में मैं आपको बता दूं कि बांग्लादेश की राजधानी है ढाका और इसकी मुद्रा है टका। फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्न में से किस द्वीप का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया है? तो फ्रेंड्स, इसका यहाँ पे आंसर हो जाएगा रॉस द्वीप। ओके फ्रेंड्स, अभी अभी अंडमान निकोबार ने तीन द्वीपों के नाम बदल दिए हैं। अब ये तीन द्वीप कौन-कौन से हैं और इनका नाम बदलकर क्या रख दिया गया है, ये मैं आपको बताता हूँ। तो एक है नील द्वीप, एक है रॉस द्वीप और एक है हैवलॉक द्वीप। नील द्वीप का नाम बदलकर शहीद द्वीप कर दिया गया है। नील द्वीप का नाम बदलकर शहीद द्वीप कर दिया गया है। और रॉस द्वीप का नाम बदलकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप कर दिया गया है, जो कि क्वेश्चन में मेंशन है। और हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर स्वराज द्वीप कर दिया गया है। ओके फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो फ्रेंड्स, रेलवे बोर्ड के जो नए अध्यक्ष बने हैं, इनसे पहले कौन थे? अश्विनी लोहानी जी। और अब कौन बने हैं? अब बने हैं विनोद कुमार यादव। अब बने हैं विनोद कुमार यादव। रेलवे बोर्ड से एक बात याद आती है कि आरपीएफ के महानिदेशक कौन हैं? तो फ्रेंड्स, आरपीएफ के महानिदेशक हैं अरुण कुमार। कौन है आरपीएफ के महानिदेशक? Arun Kumar. Okay friends, question number next पे चलते हैं। वर्ष 2018 में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं?
तो फ्रेंड्स यहाँ पे 2018 में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले इंडियन टीम के बॉलर जसप्रीत बुमराह, इन्होंने कितनी विकेट लिए हैं? 78। और दूसरे नंबर पर कौन है जो साउथ अफ्रीका की तरफ से खेलते हैं? कगिसो रबाडा, इन्होंने कितने विकेट लिए हैं? 77। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक्सिस बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स एक्सिस बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में अमिताभ चौधरी को नियुक्त किया गया है। और इनसे पहले कौन थे? शिखा। ओके फ्रेंड्स, और मैं आपको बता दूं एक्सिस बैंक का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? मुंबई में। ओके फ्रेंड्स, और एक्सिस बैंक की जो टैगलाइन है उसका नाम है बढ़ती का नाम ज़िंदगी, बढ़ती का नाम ज़िंदगी। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसने छात्रों के साथ संवाद नामक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो फ्रेंड्स ये किया है इसरो ने। किसने किया है फ्रेंड्स? इसरो ने। इसरो की फुल फॉर्म होती है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। इसके अध्यक्ष के सिवान हैं। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। ओके फ्रेंड्स, तो ये सब फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश यूनेस्को से अलग हो गया है? तो फ्रेंड इसका आंसर है अमेरिका और इजराइल। ये जो दोनों देश हैं वो यूनेस्को से अलग हो गए हैं। और यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहाँ है? पेरिस में। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप 2020 का शुभारंभ कहाँ हुआ है? तो फ्रेंड्स इसका जो शुभारंभ हुआ है वो हुआ है लेह में। कहाँ हुआ है फ्रेंड्स? लेह में। और इसे जो कौन ऑर्गेनाइज कराती है? I H A I. और इसकी फुल फॉर्म होती है ice hockey association of India. ये इसका पांचवा एडिशन है। और फ्रेंड्स आपको लेह से एक और बात याद दिला दूं कि विश्व में, विश्व की सबसे ऊंची मैराथन दौड़ का जो आयोजन किया गया था वो कहाँ किया गया था? लेह में। ओके फ्रेंड्स, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। तो C A A citizenship amendment act के विरोध में प्रस्ताव पास करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? केरल। ओके फ्रेंड्स, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। सी ए ए लोकसभा में पास हुआ था 9 दिसंबर को और राज्यसभा में पास हुआ था 11 दिसंबर को। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में इंडियन रेलवे, रेलवे ने आरपीएफ का नाम बदलकर क्या रखा है? ओके फ्रेंड्स, तो हाल ही में इंडियन रेलवे ने आरपीएफ का नाम बदलकर भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा कर दिया है। और रेलवे मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। इनकी कंस्टिट्यूएंसी कहाँ है? महाराष्ट्र राज्यसभा से सभा सांसद हैं। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। शमशेर जेवी राणा किस देश के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं? शमशेर जेवी राणा किस देश के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा Nepal. Okay friends, OP Mishra की जगह ली है इन्होंने। और पाकिस्तान, पाकिस्तान के मुख्य न्यायाधीश कौन है? जस्टिस, जस्टिस आसिफ शहीद खोसा। ये भी आपको याद रखना है। ओके फ्रेंड्स, वर्ष 2018 के अंत तक कितने राज्यों ने हंड्रेड प्रतिशत सौ प्रतिशत विद्युतीकरण पूरा कर लिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा 25। ओके फ्रेंड्स, और जो बाकी के जो चार राज्य रह गए हैं वो रह गए हैं आसाम, मेघालय, छत्तीसगढ़ और राजस्थान। इनमें अभी 100% विद्युतीकरण पूरा नहीं हुआ है। ओके फ्रेंड्स, ये जो विद्युतीकरण है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लॉन्च किया था और किस योजना के तहत किया था उसका नाम है सौभाग्य योजना। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक जनवरी से किस देश ने बड़ी प्रौद्योगिकी कंपनियों पर गाफा टैक्स शुरू कर दिया है? अब पहले तो फ्रेंड्स आपको यहाँ ये पता होना चाहिए कि ये गाफा टैक्स है क्या। तो गाफा की फुल फॉर्म है गूगल, एप्पल, फेसबुक, अमेजन। तो ये शुरू किया है फ्रांस ने। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सचिन तेंदुलकर के कोच कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो फ्रेंड्स वो आप सभी लोग जानते होंगे कि रमाकांत आचरेकर। ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है कि रमाकांत आचरेकर किसके कोच थे? तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? सचिन तेंदुलकर। ओके फ्रेंड्स, हाल ही में जेयर बोल्सोनारो किस देश के नए राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? ओके फ्रेंड्स, तो इन्होंने ब्राजील के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने ओपेक की सदस्यता छोड़ दी है? तो पहले तो मैं आपको यहाँ पर ओपेक की फुल फॉर्म बता देता हूँ। Organisation of petroleum exporting countries. क्या है friends? Organisation of petroleum exporting countries. OPEC का जो हेडक्वार्टर है वो वियना में है, जो कि ऑस्ट्रिया की राजधानी है। ओके फ्रेंड्स, तो अब मैं आपको बताता हूँ कि ओपेक की सदस्यता किसने छोड़ी है। ओपेक की सदस्यता कतर ने छोड़ दी है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा।
यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, हाल ही में माउंट विंसन पर चढ़ाई करने वाली पहली दिव्यांग महिला कौन बन गई हैं? तो पहले आपको फ्रेंड्स पता होना चाहिए यहाँ पर कि माउंट विंसन क्या है। माउंट विंसन अंटार्कटिका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। तो जिस पर कौन, कौन सी महिला, कौन सी दिव्यांग महिला हैं जो जिन्हों, जिन्होंने इस पर चढ़ाई की है, वो है अरुणिमा सिन्हा। ओके फ्रेंड्स, तथा आपको ये भी बता दूं कि जो अरुणिमा सिन्हा हैं, इन्होंने 2013 में माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर, माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर पहली दिव्यांग महिला बनी थी ये। ओके फ्रेंड्स, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हाल ही में कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य बना है? ओके फ्रेंड्स, तो ये बना है साउथ अफ्रीका। कौन बना है? South Africa. इसमें पंद्रह देश होते हैं, जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पंद्रह देश होते हैं, जिसमें से आप सभी जानते हैं कि पांच स्थायी होते हैं तथा दस अस्थायी होते हैं। और जो दस अस्थायी देश होते हैं वो दो साल के लिए चुने जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आपको ये सब फैक्ट भी याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहला विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये मनाया गया है चार जनवरी को। कब मनाया गया है? चार जनवरी को। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने पंचतीर्थ स्थल को राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया है? तो ये किया है पाकिस्तान ने। किसने किया है? पाकिस्तान ने। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। पाकिस्तान के पेशावर में पंचतीर्थ स्थल है जो कि हिंदू धर्म का पवित्र स्थल माना जाता है। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 में कितने शहरों को शामिल किया गया है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर ए हो जाएगा, चार हज़ार शहरों को इसमें शामिल किया गया है। और सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? इंदौर। कौन सा है? इंदौर। ओके फ्रेंड्स, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Vikram Sarabhai children innovation centre की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो फ्रेंड्स ये की जाएगी गुजरात में। ओके फ्रेंड्स, अब गुजरात से मैं आपको थोड़ा बहुत करंट में और रिलेट कर देता हूँ कि गुजरात की जो राजधानी आप सभी को पता होगा गांधीनगर, और ये किसका निर्वाचन क्षेत्र है? अमित शाह जी का। इसके सीएम कौन हैं? जो चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपानी, गवर्नर आचार्य देवव्रत जी। और जो करंट में सवर्णों को दस प्रतिशत आरक्षण देने वाला, दस प्रतिशत आरक्षण देने वाला पहला भारत का राज्य बना था। गुजरात में कुछ इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क भी हैं जो कि एग्जाम में काफ़ी बार पूछे भी जाते हैं। Gir national park, okay friends, black buck national park, marine national park, तो ये सब भी आपको याद रखने हैं। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना ने अपना पहला महानेवी कनेक्ट 2020 अभियान की शुरुआत कहाँ से की है? तो ये की है इसने मुंबई से। ओके फ्रेंड्स, इस अभियान का उद्देश्य है भारत की समुद्री विरासत को बढ़ावा देना। अब फ्रेंड्स आपको बता दूं कि भारतीय नौसेना की स्थापना पाँच सितंबर पाँच सितंबर सोलह सौ बारह ईस्वी में हुई थी। ओके फ्रेंड्स, इसके महा महानिदेशक हैं एडमिरल करमबीर सिंह। और नेवी डे कब पड़ता है? चार दिसंबर को। ओके फ्रेंड्स, ये फैक्ट भी आपको याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने अमेरिका की सेना को आतंकवादी घोषित कर दिया है? तो आप सभी को पता ही होगा कि इस टाइम ईरान और अमेरिका में कुछ रिश्ते अच्छे नहीं चल रहे हैं। तो ईरान ने अपनी संसद में अमेरिकी सेना को आतंकवादी घोषित कर दिया गया है। आपको ईरान की संसद से याद आया कि ईरान की संसद का नाम भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। तो ईरान की संसद का नाम क्या है? मजलिस। ईरान की संसद का नाम क्या है? मजलिस। ओके फ्रेंड्स, और ईरान की राजधानी क्या है? तेहरान। और करेंसी ईरानी रियल। क्या है फ्रेंड्स करेंसी? ईरानी रियल। कि फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। हाल ही में किस खिलाड़ी ने छः बॉल पर छः छक्के लगाए हैं? तो फ्रेंड्स ये लगाए हैं लियो कार्टर ने। ये लियो कार्टर ने लगाए हैं जो कि न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते हैं। ओके फ्रेंड्स, ये ऐसा करने वाले सातवें क्रिकेटर बन गए हैं। Okay friends, thanks for watching.